हाई गाई वेलकम बैक इन न्यू वीडियो आज की वीडियो में फिर से लेकर आगई हौलती राम का एक और प्रोडक्ट वर इस बार में क्या लेकर हैं हुआ इस बार में लेकर हैं गोलगप्पे पानी पूरी गोलगप्पे आप जो भी कुछ कहलो हमारे यह तो पंजाब में हरदी राम का गोलगप्पे हैं जो की है 20 पीसिस और यह काफी फ्रोडव प्राइज में है जो की 85 रुपीस के है जो की पाफी बढ़ी प्राइजिंग है आप 85 रुपीस आपको 20 पूरी जमिल दी है पानी पूरी मिल दी है है जो कि काफी बढ़िया है और और ने दंज सकते हैं अपने साथ सब्सक्राइज भी आप सब्सक्राइज कर सकते हैं तो अपने अफे उत्हार आप सकते हैं तो तो अपने तरह पिक्चर बनी होती है सब कुछ लिखा होता और 180 ग्राम वी लिखा हुआ उन्होंने लिखा भी हुआ है जो 20 पूरी उन्होंने डाली है वो 180 ग्राम के अराउंट डाली है तो टोटल ग्राम जो है वो 180 ग्राम होगा तो प्रोड़क्ट ऑफ इंडिया साइट पे हाउ टू मेक सुपर यमी पानी पूरी और पीछे की तरफ इनकी सब इन्फोमेशन और साइट पे लिखा हुआ है कि आप जा तो आलू डाले यो जा फिर आप चने डाल सकते हैं मिक्सित अप विद यो फेवरिट टॉपिंग्स त प्रोड़क्ट देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है तो चलीए ये उपन हो गया और इसके अंदर निकला है ये पैकेट इसमें होंगी पूरी कफी हलका है वा काफी लाइटवेट है और इसके उपर भी आपको पानी पूरी 20 पीसेज और मन फैक्टरी मिल जाती है इसके their fashion factory कि उसके पाड से निकलते हैं यह तो पैकेट एक में होगी डूसरी में होगी हमारी कानजी पानी जो होगा और एक में होगी ज़ए ध्यवभी जटसी भी सब्साथी सब्सक्राइब अधिया कर सकते हैं यह इश कर सकते हैं डी आवड करके तो चलिए हम इसे उपन कर लेते हो देखते की ओपर क्या क्या लिखा है पानी पूरी पेस्ट नेट वेट 70 g इसमें 450 ml पाणी दलेगा तो चलिए हम इस उपन करते हैं broken वहिसमें पानी डाला है तो चलिए खाल इसे अफने साब चास्टें कि अगर आपको आपको जादा यह उसका पानी तो अपन गरते हैं और अपको दिखाते हैं कि इसका को दिखाते इसका कलर के साथ अफने एंडर से कैसे निह निकलते हैं तो यह उपने जो पीछ में स्टफिंग डालनी है वनदे रुखेसे हम system is ready कर लिया इसमें ने आलो प्यास और चने वग़रा पफ डाली है तो जलिए हम पैकट्स कोल लेते हैं समस्से पहले हम इसकी कर लेते हैं जो हमारी mango कि सॉस है अन्हें लिखी है उसकी कर लेते हैं तो यह आप इसका कलर देख सकते हैं तो इसमें पानी विगरा कुछ नहीं डालना यह आज इस यह आपको खानी है तो काफी बढ़िया ऐसे टेस्ट वाइस तो काफी बढ़िया तो अब हम मिक्स कर लेते हैं गोलगपो का पानी गोलगपे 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 तो यह कुछ इस परकाल की है अगर आप देखे तो पेस्ट इसके अंदर लगा रहा गया इसमें भी थोड़ा पानी डाल लेते हैं पानी काफी बढ़िया है तो थोड़ा साथ टेस्ट करके देख लेते हैं है है बढ़िया और को स्पाइसी जाहिए तो आप थोड़ा कमी बानी डाले अगर आपको जादा तिखाने खाना तो थोड़ा सा जादा दालें तो चलिए हम पूरीश को भी खोल लेते हैं ओपन लेते हैं देखते हैं कि कैसी हैं देखने में तो यह खुल गई है पिटारा तो यह पूरीज है और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं प्लेट लेके आओ तो कुछ पूरी तूट गई है और बागी का पैकट देख सकते हैं खाली हो गया तो हम गिन भी लेते हैं कि कितनी हैं 16 जो मुझे चार में से ठोटी मीली है तो मैंटी स्ट लेन नहीं दूटी मिली है और यह का चुरा-चुरा हुचका हुआ uh इन्हों ने बीस पुरी लिखी है वही छीज अगर जात हम ग्राम को कंसीडर कर सकते हैं या हम पूर इसका जो लिखा हुआ है उतना डालना चीज़ ता अब पता नहीं यह क्या है और अगर अगर आपके वह इतने कम निक दीए तो आप को में स्क्री प्यांटर पता दीजिए तो चलिए कोई बात नहीं आप जो कम है तो वह तो कम ही है तो आप हमें खा के देख लेते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है तो चुटी-चुटी सी पूरीज है न बड़े वाला पैक भी जरूर लेकर होगी विधिन उनमें भी ऐसी है चुटा ऑप पुरीज को चाड़ ही है तो चलिए हम इसमें थोड़ी सी यह स्टफिंग डालेते हैं फिर ये पुरिशी मीठी चटनी डाल लेते हैं और उसके बाद वैसे इसका मज़ा तो इसमें डिबो के खाने में आता है तो चलिए हम इसका तो बढ़ी है ताय तो कियो जा सकते है और अगा तो स्पाइसी जई तो स्पाइसनेस भी है तो यह काफी बढ़ी है पूरी गम निकली इसलिए थोड़ा संदुख है बढ़ टेस्ट है इसलिए खुशी भी है तो चलिए एक और ट्राय कर लेते हैं तो कुछ-कुछ तो टूटी है वैसे इनमें यह भी है कि इनमें बीच-बीच में नीचे पीछे की तरफ शेक है जिससे पानी अराम से नीचे न डिचान के लिए तो अगर कि अगर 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 जाते हैं तो आप अगर घर में ही खाना चाते हो तो तो आप लाग सकते हो बागी यह उत्तरी रहें तो आपको मैं अगर ताओं तो बटा रहा मैं आपको यह बताओं कि यह उतनी करंची नहीं है कम करंची है आप यह सोच सकते हैं यह समझ सकते हैं वैसी फ्रेशनेस नहीं है जैसे कि हम पानी पूरी वाले भाईया के बाद जब पूरी खाते हैं वो काफी करंची होती है और यह प पानीपुरी जो उसका पानी है वो भी कुछ वैसे ही है जैसे हमारे जलजीरा होता है ना वैसा टेस्ट इसका बागी मीधी चटनी काफी बढ़ी है काफी बढ़िया है अगर में पानीपुरी वाले भाईया से जाके गौलगप पे खाऊंगे और फिर घर पे लाके यह पानीपुरी वाला मैं सैंट ऑप्शन पर रखूंगी सैंट नंबर पर रखूंगी कि ताकि अगर मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो आप मैं खाऊंगी ब तो अगर आपको वीडियो को लाइक करना और अगर आपको अच्छी लगते हैं तो चैनल पर बहुत सारी आपको वीडियो में जाएंगी और एक व्लॉग भी है जिसमें आपने डिटेल में बताया था कि हल्दी राम के जो स्टोर है उस पर क्या क्या अवेलेबल है तो अग थैक यू सो मच गाइस फॉर या टाइम